दोस्तों दोस्तों हमारे एक मित्र का क्वेश्चन आया था कि उन्होंने एक रंगीन कपड़े को जिसका कलर फट चुका था उसको रीडाई करने की कोशिश की तो उन्होंने उसको ब्लीच से ब्लीच से उसको रंग उसका निकाला, उसको वाइट किया, दो तीन बार उसको डिटर्जेंट से वॉश किया, डिटर्जेंट सोडे में वॉश किया। लेकिन जब उन्होंने उसको डाई किया, रंगाई की तो उसके ऊपर धब्बे पड़ गए, यानी प्रॉपर कलर नहीं चढ़ा। तो दोस्तों इसमें होता क्या है कि जब किसी भी हाइपो या ब्लीच को हम यूज़ करते हैं और उसके बाद हम उसको डाई करना चाहते हैं, वो डाई नहीं डाई नहीं होगा क्योंकि वो न्यूट्रल नहीं हुआ। जब तक न्यूट्रल नहीं होगा, खाली कहते हैं ना कि उसमें डिटर्जेंट और सोडा पर्याप्त नहीं होता, उसके लिए हमें न्यूट्रल करने के लिए उसमें रंग कार्ड यानी सोडियम हाइड्रोसल्फेट यूज़ करना पड़ेगा। तो जैसे हमारे डायर होते हैं, डायर भी जब किसी कपड़े को जब डाइंग करते हैं तो उसको R.F.D यानी रेडी फॉर dyeing, उसके लिए हार्ड वॉशिंग करते हैं। हार्ड वॉशिंग के लिए डिटर्जेंट सोडा यूज़ किया जाता है। और उसके अंदर मान लो ऑयल वगैरह हो, ऑयल कैसे होता है, जब मशीनों पे गारमेंट चलता है तो ऑयल लग जाता मशीनों से, तो उसके लिए या तो petroleum product, M T O solvent, hexane, C T C वगैरह यूज़ करते हैं, जो ज़्यादातर यूज़ किया जाता है उसमें पर्क पर क्लोथलिन यानी मशीन से वो सस्ता पड़ता है क्योंकि बल्क क्वान्टिटी में करना होता है। और बाकी जो थोड़ा भी गारमेंट होता है तो उसको वाटर बेस करना, तो उसके लिए उसमें रेजिस्कोरैन यूज़ करते हैं या उसके ऊपर एम एल सी फार यूज़ करते हैं। और काफ़ी हमारे भाइयों का ये होता है कि साबुन से तेल के दाग निकल जाते हैं, छोटे मोटे तेल के दाग निकल जाते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी बात क्या है कि पानी के अंदर तेल को मिलाने की क्षमता अगर डिटर्जेंट के अंदर होती तो भाई बाकी एम एल सी फार या रेजिस्कोर का नाम ही नहीं होता, क्योंकि किसी भी ऑयल को, किसी भी तेल को पानी में बिल्कुल मिक्स करना, उसको एक लगन करना, वो सिर्फ हम जो हमारे जो तेल कार्ड इस टाइप के जो केमिकल होते हैं जिसमें रेजिस्कोरैन है या उसके एम एल सी फार वगैरह है। अच्छा, उसमें क्या है कि एम एल सी फार बहुत से कहते हैं कि उसमें फ्लोर या टॉयलेट पे यूज़ होता है। भाई सीधा सा फंडा है कि जब आप मनुष्य के डॉक्टर के पास जाओगे तो आपको मनुष्य की दवाई मिलेगी, आप पशुओं की दवाई तो मिलेगी नहीं। जब आप डॉक्टर के पास जा रहे हैं या केमिकल शॉप पे जा रहे हैं, आप कपड़ों के लिए केमिकल मांग रहे हैं तो आपको टॉयलेट क्लीनर वो क्यों देगा? क्योंकि जो ये केमिकल मिलता है वो गारमेंट क्लीनिंग का जो स्टोर होता है, केमिकल शॉप होती है, वहीं पे मिलते हैं। तो डायर भी जब रीडाई करता है किसी भी, मान लो एक कलर उसका सही नहीं हुआ या उस कलर को काट के दूसरा कलर करने के लिए, तो वो क्या करता है, गर्म पानी के अंदर सोडियम हाइड्रोसल्फेट रंग काट को वो जिगर के ऊपर चलाते हैं, ज़्यादा होता है, ज़्यादा थान होते हैं तो जिगर पे चलाते हैं, क्योंकि वो इक्वल होना चाहिए। और अगर गारमेंट थोड़े हों तो उसको आप उसको मशीन में वॉश किया जाता है गर्म पानी में, उसमें रंग काट डाल के।
उसके बाद में उसको खंगालें, खंगालने के बाद में उसमें डिटर्जेंट और सोडे से उसको न्यूट्रल किया जाता है, यानी उसमें हाइपो ब्लीच को न्यूट्रल करेगा, उसमें हमारा रंग का सोडियम हाइड्रोसल्फेट, सोडियम हाइड्रोसल्फेट को न्यूट्रल करेगा डिटर्जेंट और सोडा, तब जाके ये, क्योंकि क्या है कि जब ब्लीच, ब्लीच या हाइपो का असर आप दो तीन बार खंगाल लें, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप वॉश भी कर लें, कि वो सिलाइयों के अंदर कहीं ना कहीं अगर उसका लेस मात्र भी अंश बचा रह जाएगा तो वहाँ पे वो कलर नहीं चढ़ेगा, इसीलिए वहाँ धब्बे पड़ जाते हैं। तो सीधा सा फंडा है, क्योंकि आदू जादू अंतर मंतर छू मंतर ये मैं नहीं जानता, मैं तो सीधा फंडा जानता हूँ कि भाई विधि विधान से अगर आप अपने काम को करेंगे, जो भी फार्मूलेशन होता है उसके हिसाब से काम को करेंगे तो काम परफेक्ट होगा। और काम क्या है कि भाई ये मन से किया जाता है, ये नहीं कि भाई जैसे बेमन कर लिया हो जाएगा कर लेंगे। किसी भी काम को करें पूरे लगन के साथ में, पूरा उसके अंदर खो के कि सारे काम बंद कर दें, मोबाइल मोबाइल साइड में रख दें, अपने काम को करें। तो यही है दोस्तों कि सबसे पहले कि अपना मन बनाए कि मुझे काम करना है, जब आपका मन बने तभी काम करें, ये नहीं बेमन के काम ना करें। तो दोस्तों कपड़े के विषय में कोई भी आपका क्वेश्चन आप मुझसे शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों फिर ब्रेक के बाद। जय हिंद, जय भारत।